हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel general dose by AJ पर। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी घर पर होंगे और सेफ होंगे। SSC ufm, इसका नाम दोस्तों आपने सुना होगा, हाल ही में ये काफ़ी सुर्खियों में रहा था। आशा है कि आप सभी इस रूल को जानते होंगे। अगर आपको SSC ufm के बारे में नहीं पता तो मैंने इसके ऊपर पूरा डिटेल में वीडियो बना रखा है, आप आई बटन पर जा कर के उसको चेक कर सकते हो। दोस्तों, SSC ufm एक ऐसा रूल है जिसकी वजह से हजारों बच्चे योग्य होते हुए भी नौकरी नहीं लग पाएंगे। दोस्तों, SSC ufm को लेकर के एसएससी के चेयरमैन का एक बयान आया था, जिसके अंदर उन्होंने बोला था कि जल्दी ही SSC ufm को लेकर के एक कमेटी बनाई जाएगी और जितना जल्दी हो सके इसके ऊपर डिसीजन लिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इसके ऊपर आगे क्या कार्रवाई की गई है। अगर इसके ऊपर कमेटी बनाई जा चुकी है तो एसएससी के चेयरमैन बार-बार इसको क्यों छुपा रहे हैं। दोस्तों, दैनिक भास्कर जो कि एक डेली न्यूज़पेपर है, उन्होंने SSC ufm को लेकर के एक मुहिम चला रखी है। हम जानेंगे कि एसएससी ने ufm को लेकर के आगे क्या प्रोसेस की है। देखिए दोस्तों, सबसे पहला सवाल उठता है कि SSC ufm एक स्कैम है या नहीं। देखिए दोस्तों, ये दैनिक भास्कर की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके अंदर कुछ न्यूज़ छपी हैं जिनको लेकर के हम डिस्कशन करेंगे और आप अंदाज़ा लगाइएगा कि ufm एक स्कैम है या नहीं। एसएससी का झूठ, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ बावन अभ्यर्थियों ने ufm नियम की पालना का सच। कई अभ्यर्थियों ने अगरजा व आशा शब्द लिखे जिन्हें फेल नहीं किया गया। दोस्तों, ufm मेनली इसी चीज़ को लेकर के है कि जब आप डिस्क्रिप्टिव पेपर के अंदर लेटर में कोई भी काल्पनिक नाम लिखते हैं, जैसे कि एक्स वाई जेड लिख दिया, ए ए बी सी लिख दिया, उन चीज़ों को लेकर के बहुत से कैंडिडेट को फेल कर दिया गया। लेकिन इन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि बहुत से कैंडिडेट ने अगरजा आशा जैसे शब्दों का प्रयोग किया जो कि काल्पनिक नाम हो सकते हैं, उनको फेल नहीं किया गया। दैनिक भास्कर ने आरटीआई में जवाब मांगा था तो उनका जवाब क्या आया है देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों, एसएससी ने पब्लिक नोटिस जारी कर दावा किया है कि सीएचएसएल 2018 टीयर टू में छत्तीस हज़ार एक सौ बावन उम्मीदवार उपस्थित हुए थे। ओके, इनमें से 4560 को छोड़कर सभी ने नियमों का पालन किया। इन 4560 उम्मीदवारों ने कॉपी, उनकी पहचान, वास्तविक या काल्पनिक नाम, पता, मोबाइल नंबर आदि का उल्लेख किया। भास्कर ने आरटीआई में मांगी गई उत्तर पुस्तिकाओं की जांच की तो एसएससी का झूठ सामने आ गया। उदाहरण के तौर पर एक अभ्यर्थी ने पत्र लेखन के अंत में लिखा है, तुम्हारी अगरजा। ओके, इसी उत्तर पुस्तिका में आशा शब्द भी लिखा गया है, लेकिन एसएससी ने इन शब्दों को यूएफएम नहीं माना। दोस्तों, आप देख सकते हो कि दैनिक भास्कर ने जो आरटीआई लगाई है और जो कॉपी उनके सामने आई तो उसके अंदर यूएफएम था, लेकिन उस कैंडिडेट को फेल नहीं किया गया। सवाल उठता है कि कुछ कैंडिडेट को यूएफएम होते हुए भी यूएफएम नहीं माना गया, तो कुछ स्पेशल छूट कुछ स्पेशल कैंडिडेट को दी गई। ये दैनिक भास्कर की आरटीआई में सामने आया है। एक बात और दोस्तों, जब आप अपना मोबाइल नंबर लिखते हैं या फिर पिन कोड लिखते हैं तो आप काल्पनिक नहीं लिख सकते। अब इस चीज़ को भी यूएफएम के अंदर डाल दिया गया है, लेकिन जब आरटीआई में खुलासा हुआ तो देखिए पिन कोड को एक अभ्यर्थी एक एक जीरो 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 तीन लिखता है, लेकिन जो उसका वास्तविक है पिन कोड वो एक एक जीरो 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 सॉरी एक एक जीरो जीरो दो तीन लिखा, लेकिन उसको भी यूएफएम नहीं माना गया। दोस्तों, ये दैनिक भास्कर की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इसको पूरा चेक कर सकते हो। अब हम देखते हैं कि यूएफएम को लेकर के आगे क्या प्रोसेस की गई है। तो दोस्तों, आप अंदाज़ा लगा सकते हो यूएफएम एक स्कैम है या नहीं। अब देखते हैं कि यूएफएम के ऊपर आगे क्या प्रोसेस की जा रही है। चेयरमैन बोले, कमेटी तय करेगी यूएफएम सही या गलत। भास्कर सवाल, कमेटी बना दी तो नाम क्यों छिपा रहे हैं? देखिए दोस्तों, एक तरफ तो चेयरमैन बोल रहे हैं कि कमेटी बना दी गई है, लेकिन दूसरी तरफ वो उस कमेटी को सार्वजनिक नहीं करना चाहते। देखिए दोस्तों, आप इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देख सकते हैं कि।
आगे क्या-क्या प्रोसेस की जा चुकी है। सबसे बड़ी बात यही है दोस्तों कि यूएफएम को हटाया जाएगा या नहीं। अगर दोस्तों यूएफएम को हटा दिया जाएगा तो हजारों ऐसे कैंडिडेट जो कि वाकई में नौकरी के हकदार हैं, उनका भविष्य सुरक्षित हो जाएगा। अगर दोस्तों इसके ऊपर कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको बता दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।